मुस्लिम वोट का तो मेरे को लगता है कि मुश्किल ही है।
बिल्कुल जीरो पर जाएगी कांग्रेस।
कि जो अपने पार्टी और परिवार को नहीं बचा पाएगा तो भारत को क्या बचा पाएगा या क्या जोड़ेगा।
Priyanka is a good choice for यानी कांग्रेस। अभी देखो प्रियंका को अभी कितने
सर, एक तरफ भारत जोड़ो यात्रा चल रही है और दूसरी तरफ पार्टी बिखरती नजर आ रही है, तो पार्टी को आप कितना मजबूत मान, मानते हैं और साथ ही साथ भारत जोड़ो यात्रा कितनी सफल होने वाली है?
भारत यात्रा तो अभी सफल लग रही है, कुछ ऐसा यानी सफल होने जैसा। अभी देखो अभी अभी वो लेके निकले हैं तो उसका क्या परिणाम क्या आएगा अभी।
हाँ,
अभी we have to wait and watch कि अभी यानी how far it's and it will show after the completion of the yatra and we'll come to know कि भी how successful the yatra was.
अच्छा, कांग्रेस पार्टी की जो छवि पहले थी, मजबूत छवि, वो बीच में कहीं ना कहीं धूमिल होती नजर आ रही थी, तो क्या अपनी पहचान को वापस बना पाएंगे कांग्रेस वाले?
कोशिश तो कर रहे हैं और है लोग जो चाहते हैं कि भी वापस आए, इन्हें कांग्रेस की छवि वापस जो पहले थी वापस वो बने हैं।
हाँ, हाँ, जी। अच्छा, 2024 का लोकसभा चुनाव आ रहा है, तो ऐसे में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है और साथ ही साथ बीजेपी पर निशाना भी साधा जा रहा है। कहा जा रहा है कि मुस्लिम वोट उन्हें नहीं मिलेगा बीजेपी को इस बार, तो आपकी क्या राय है?
मुस्लिम वोट का तो मेरे को लगता है कि मुश्किल ही है।
हाँ,
है अभी थोड़े लोग यानी यानी एंटी प्रो तो हर एक इसमें रहते हैं।
हाँ,
अभी जो लोग यानी उनको लगता है कि ये मोदी सही कर रहे हैं वो लोग उसको देंगे, जो जिनको लगता है कि अभी मोदी नहीं सही कर रहे उसको नहीं देंगे।
अच्छा, टारगेट किया कि आ, मदरसों का सर्वे हो, वक्फ बोर्ड की ज़मीन का सर्वे हो, या फिर जो आपका बुरखा हिजाब का मामला हो, या फिर हो आ, जिस तरीके से अभी पीएफआई को बैन किया गया, तो कहीं ना कहीं मुस्लिम समाज नाराज़ नज़र आ रहा है, तो आपकी क्या राय है?
ऐसा बिल्कुल नाराज़ हो रहा है बिकॉज यानी they are being targeted for everything. Why it's only यानी Muslims, why only in one particular यानी यानी ये community is being targeted for everything.
ji,
There are other big issues in India to be solved for the nation to prove.
लेकिन हाँ, तो आप सरकार को बताना चाहेंगे कि वो ऐसे कौन से बड़े मुद्दे हैं जो सरकार को नज़र उन पे बनानी चाहिए?
बताना तो बहुत है बताने के लिए, अभी सुनेगा कौन?
जी, हाँ जी, सरकार सुनेगी सर, बोलिए।
सरकार सुनेगी? <laughs> सरकार किसकी सुन रही कि जो हमारी सुन लेगी?
जी। अच्छा, 2024 में पीएम फेस का दावा कर रहे हैं केजरीवाल और साथ ही साथ राहुल गांधी, अब क्या टक्कर किसके बीच होने वाली है? क्या त्रिकोणीय चुनाव हमें नज़र आएगा या फिर जो मोदी और आ, कहा जा सकता है कि बीजेपी और कांग्रेस के बीच ही ये चुनाव हो?
नहीं, त्रिकोणी लग रहा है मेरे को ऐसे लिया ये लग रहा है ऐसे।
त्रिकोणीय लग रहा है। अच्छा, दिल्ली में है, दिल्ली का विकास कितना देखते हैं, केजरीवाल की छवि कितनी अच्छी देखते हैं?
हाँ, यहाँ से दिल्ली में तो लग रहा है कि अभी इन्हें केजरीवाल की छवि अच्छी है, इन्हें पीपल आर प्रेफरिंग केजरीवाल।
हाँ।
और देखो अभी अगर दूसरी यानी शहरों में आ जाएंगे तो दिल्ली जैसा इन्हें प्रोग्रेस करे।
अच्छा, क्या लगता है कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष चुनाव चल रहे हैं, ऐसे में कहा जाता है बार बार कि परिवारवाद है, परिवारवाद की वजह से कोई चेहरा यहाँ पर नहीं बदला जाता है अध्यक्ष पद पर, और अब साफ तौर पर परिवारवाद को नकारते हुए वहाँ पर चुनाव में अलग चेहरे को रखा जा रहा है सामने, तो क्या परिवारवाद खत्म हो पाएगा? क्योंकि कहा जा रहा है कि रिमोट कंट्रोल अभी भी कांग्रेस के परिवार पर ही रहेगा।
अभी कांग्रेस से रिप्रेजेंट करने वाले वही परिवारवाद तो ये है ना, स्ट्रॉन्ग यानी कंटेंट कंटेंट तो वही हैं। अभी देखो वो भी कोशिश कर रहे हैं, अभी राहुल गांधी है, अभी ये प्रियंका है, Priyanka is a good choice for यानी कांग्रेस।
हाँ, हाँ,
अभी देखो प्रियंका को अभी कितने उसके फेवर में कितने लोग अभी क्या कुछ कहेंगे, अभी यानी करेंगे, अभी वो देखना है। अभी
कांग्रेस की इस वक्त क्या स्थिति पाते हैं पूरे देश भर में, कितनी मजबूत है?
मजबूत अभी यहाँ पे जो अभी रूलिंग जो पार्टी है उसके पे लोग आर स्लोली लूजिंग
हाँ, हाँ,
उनकी जो ये फेवरेटिज्म जो थी अब बीजेपी की, दे आर लूजिंग बिकॉज उनके जो मुद्दे जो हैं वो सही नहीं लग रहे ऐसे या नहीं लग रहे, तो उससे भी पीपल आर यानी धीरे धीरे अंदर से ना खुश है ऐसे वैसे नॉर्मली, हाँ ना खुश नज़र आ रहे हैं ऐसे।
सही नहीं लग, नाखुश नजर आ रहे हैं।
भाई मैंने देश के तुम मुद्दे बड़े बड़े मुद्दे छोड़ के तुम एक मुद्दे के पीछे पड़ेंगे तो फिर मुश्किल है नहीं।
तो ऐसे में क्या बीजेपी को टक्कर दे पाएंगे 2024 चुनाव में?
हाँ लग रहा है मेरे को ऐसे दे पाएंगे
दे पाएंगे? अच्छा, तो दे पाएंगे तो उसी की तैयारी है।
ये नहीं।
bharat jodo yatra जो है वो आपको सफल नजर आ रही है।
हाँ सफल होना चाहिए, सफल ये सब लोग चाह रहे हैं कि अभी एक सफल हो जाए और लोग उस तरफ जाए।
जी। अच्छा, पिछले 70 साल में जब कांग्रेस ने राज किया भारत पर और उसके बाद अब 8 साल का कार्यकाल बीजेपी का, कितना डिफरेंस पाते हैं इन दोनों सालों में, दोनों दोनों पार्टियों के कार्यकाल?
बहुत फ़र्क है,
जी, क्या अंतर नजर आता?
अंतर नज़र आता है। क्या अभी आठ सालों में क्या अभी अपने को कुछ ऐसा खास लगा नहीं है ऐसे नहीं।
कुछ ऐसा खास नहीं। तो कुछ ऐसी बड़ी चुनौतियां बता सकते हैं जो कांग्रेस ने की हो अपने समय पर?
अभी सत्तर साल में अभी जो कुछ देख रहे हैं आप यानी वो कांग्रेसी का तो है ही ना।
हाँ, मतलब पिछले 70 साल बेटर लगे आपको?
हाँ या या ना सेवेंटी फाइव ईयर्स यानी तो फिर उन्हीं के इसमें रहेंगे, तो ये नहीं कह सकते कि भी हाँ चलो भी जो कुछ हुआ है उनके हर एक के काल में हुआ है अभी थोड़ा बहुत, मगर इतनी प्रोग्रेस तो उन्हीं की तो राज में हुआ ना, और किसकी राज में हुआ और कौन था?
जी। हाँ,
और कोई था? नहीं था।
तो मतलब आठ सालों
ये कहना गलत है कि भी हाँ चलो भी थोड़े खामियां हुई होंगी, कुछ होंगी, मगर सत्तर साल में और कोई था कौन?
हाँ तो मतलब आठ साल में आपने विकास नहीं देखा है।
यही तो थे ना। नहीं, उतना कुछ खास भी का जितना कहा गया था, जितना होना था, वो नहीं मेरे को लग रहा था।
वो नहीं मिला है।
नहीं, बिल्कुल।
सर आपसे जानना चाहूंगी, कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा कितनी सफल नजर आ रही है?
बिल्कुल असफल है, बिल्कुल असफल है।
सफल कैसे नजर आ रही है?
बिल्कुल कुछ कर नहीं पा रहे, आपस में राजस्थान में लड़ रहे हैं तो असफल ही असफल है।
हाँ।
जब घर में जहाँ इनकी राज, जहाँ सरकार है वहाँ असफल हो रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं, तो और क्या हो, जहाँ सरकार नहीं है वहाँ तो बिल्कुल असफल होंगे।
अच्छा ये बताइए कि कहा जा रहा है कि रिमोट कंट्रोल अभी भी आ, कांग्रेस के परिवार के हाथ में रहेगा, भले ही अध्यक्ष पद पर कोई भी आ जाए, तो क्या लगता है वही होने वाला है?
बिल्कुल बिल्कुल, उस बात में तो दम है जी।
अच्छा ये बताइए, पिछले सत्तर सालों का काम और पिछले आठ सालों का काम जब मोदी सरकार रही है, सत्तर साल जब कांग्रेस ने राज किया, क्या डिफरेंस देखा है?
अभी देख रहे हैं इंडिया गेट में देखिए कितनी भीड़ है। ये सत्तर साल में कांग्रेस कांग्रेस की सरकारों ने क्या इतनी भीड़ लगाई थी? ये तो सामने में है बिल्कुल।
तो नहीं अंतर नजर आ रहा।
बिल्कुल अंतर है मोदी सरकार में।
तो विकास कितना देखा है?
विकास ही है ना, ये सामने में दिख रहा है बिल्कुल।
अच्छा कांग्रेस की छवि इस वक्त किस स्थिति पर है? क्या 2024 में बीजेपी की और कांग्रेस की टक्कर हो पाएगी?
बिल्कुल जीरो पर जाएगी कांग्रेस।
कहा जा रहा है कि अरविंद केजरीवाल भी पीएम उम्मीदवार बनने वाले हैं, तो क्या टक्कर त्रिकोणीय संघर्ष इस बार देखने के लिए मिलेगा?
टक्कर होगा जब प्रतिद्वंदी होगा तभी तो मज़ा आएगा, प्रतिद्वंदी नहीं होगा तो अकेला ही बिल्कुल हो जाएगा ना कार्यक्रम, इसलिए प्रतिद्वंदी तो होने चाहिए।
तो किसके बीच में इस बार 2024 के चुनाव नजर आ रहे हैं?
त्रिकोणीय हो जाएगा।
त्रिकोणीय होगा, टक्कर दे पाएंगे केजरीवाल?
हम्म। हाँ देंगे देंगे तो ज़रूर।
सर आपसे जानना चाहूंगी कि भारत जोड़ो यात्रा कितनी सफल नजर आ रही है?
कितना सफल अब तो परिणाम आने के बाद पता चलेगा कितना सफल।
क्या अपने जिस उद्देश्य से राहुल गांधी निकले हैं भारत को जोड़ने के लिए, तो क्या इसमें सफल होते नजर आ रहे हैं?
अब मैम देखिए, सफल तो होते नज़र आ रहे हैं कि मतलब जब जनता बढ़ रही है उनके साथ तो सफल हो ही रहे हैं, धीरे धीरे सफलता आएगी ज़रूर।
लेकिन कहा जा रहा है कि अध्यक्ष पद का चुनाव एक तरफ हो रहा है, वहीं पार्टी में घमासान मचा हुआ है और साथ ही साथ विधायक जो है वो पार्टी छोड़कर जा रहे हैं। तो ये दावा किया जा रहा है कि जहां राहुल गांधी अपनी पार्टी को ही नहीं बचा पा रहे हैं, तो क्या भारत को जोड़ेंगे?
ये तो सही है कि जो अपने पार्टी और परिवार को नहीं बचा पाएगा तो भारत को क्या बचा पाएगा या क्या जोड़ेगा, ये तो सत्य है, लेकिन प्रयास कर रहे हैं तो हो सकता है आगे बढ़े।
अच्छा अध्यक्ष पद का चुनाव चल रहा है, ऐसे में कहा जा रहा है कि परिवारवाद कांग्रेस में होता है, तो क्या वो परिवारवाद खत्म हो पाएगा इस बार किसी और अध्यक्ष के बनने के बाद?
अब बनने के बाद मैम देखिए क्या हो पाता है इन लोगों का, परिवारवाद तो चला ही है अब तक, इसमें कोई वो नहीं है।
तो इस बार अध्यक्ष पद का जो चुनाव हो रहा है उसमें अलग अलग चेहरे नजर आ रहे हैं, तो क्या जो टक्कर है इस बार परिवारवाद को हटकर नजर आएगी?
अब नज़र तो आने के लिए मान लीजिए लोग प्रयास भी कर रहे हैं, नज़र आ भी रहा है। अब जब चला पाए लोग तब तो माना जाएगा कि हाँ चला है।
तो क्या लगता है, कहा जा रहा है कि परिवारवाद की डेफिनेशन देते हुए कहा जा रहा है कि रिमोट कंट्रोल अभी भी कांग्रेस परिवार के हाथ में ही रहेगा।
ये तो देखा गया है बहुत पहले, जब वो मनमोहन सिंह थे तब भी देखा गया था, और आज मान लीजिए कोई दूसरा अध्यक्ष होगा तब भी देखा जाएगा। तो बागडोर तो कहीं न कहीं उनके हाथ में ही नज़र आ रही है।
लेकिन ये दोष भी लगाया जा रहा है बीजेपी पर और कहा जा रहा है कि बीजेपी के जो नेता हैं यानी कि हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी पर निशाना साधा जा रहा है। सीधे सीधे कहा जा रहा है कि उनके कहने पर इस बार कांग्रेस परिवार के जो सदस्य हैं राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, सोनिया गांधी, ये अध्यक्ष पद के लिए चुनाव नहीं लड़े हैं, इसलिए क्योंकि मोदी जी का कहना है कि परिवारवाद चल रहा है।
अभी देखिए ये लोगों का राजनीतिक मामला है, ये लोग आपस में हमेशा ठीकरा फोड़ते रहते हैं एक दूसरे के ऊपर। जनता का किसी को कोई तो मतलब रहता नहीं है, ये अपनी राजनीति करते हैं, जनता भाड़ में जाए। रही बात यह है कि भाई इस देश में रहते हैं तो थोड़ा मोड़ा तो सुनना ही पड़ेगा, देखना ही पड़ेगा।
अच्छा, 2024 चुनाव में क्या लगता है कि टक्कर किस किस के बीच होने वाली है, आम आदमी पार्टी या फिर कांग्रेस या बीजेपी?
अब कांग्रेस का तो पता नहीं, लेकिन आम आदमी पार्टी और बीजेपी का दोनों का टक्कर होगा।
दोनों का टक्कर होगा।
जी।
यानी कि कांग्रेस अपनी जो छवि पीछे छोड़ चुकी है उसको दोबारा वापस पाने के लिए जो भारत जोड़ो यात्रा कर रही है, तो क्या वो अपनी छवि नहीं बना पाएंगे?
अब इन्हें संघर्ष करना पड़ेगा, संघर्ष कर रहे हैं, देखिए संघर्ष करना पड़ेगा। जिसकी छवि एक बार ख़राब हो जाती है तो बनाने में समय लगता है।
सर आपसे जानना चाहूंगी कि कांग्रेस की छवि कितनी अच्छी नजर आ रही है इस बार?
देखिए पुरानी पार्टी है
हाँ,
और इसका तो नींव पहले से बना हुआ है।
पहले से बना हुआ है। तो अच्छा ये बताइए, कांग्रेस काल में आपने कितना विकास देखा और पिछले आठ सालों में कितना विकास देखा है जब बीजेपी सरकार है?
बीजेपी सरकार में बहुत चीज़ महंगी हो गई है।
जी।
कांग्रेस सरकार में ये सब नहीं था।
नहीं था, मतलब पहले अच्छा काम किया गया था।
अच्छा किया मनमोहन सिंह के रिजिम में।
जी। अच्छा ये बताइए, 2024 चुनाव में किसके बीच टक्कर देखते हैं?
बीजेपी का तो टक्कर देने वाला कांग्रेस ही ना है, बड़ी पार्टी से, से केंद्र में
कांग्रेस है, तो लग रहा है कि कांग्रेस और बीजेपी के बीच टक्कर होगी।
हो सकता है।
अच्छा ये बताइए कि कांग्रेस एक तरफ बिखरती नजर आ रही है, विधायक जो है पार्टी छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं, वहीं राजस्थान में अध्यक्ष पद को चुनाव को लेकर वहीं घमासान मचा हुआ है, तो क्या अपनी छवि को वापस ला पाएंगे भारत जोड़ो यात्रा के द्वारा?
देखिए ये जनता का मूवमेंट है।
चलिए हम एक और जनता से, यहाँ पर जनता जो जुड़ी हुई है उनसे जान लेते हैं। अच्छा ये बताइए सर कि कांग्रेस की इस वक्त आप देश भर में छवि किस तरीके से पाते हैं?
कांग्रेस बहुत अच्छा था बहुत अच्छा चलाते थे देश को।
हाँ हाँ,
हाँ, हर चीज़ सस्ता मिलता था।
तो अभी किस तरीके की छवि पा रहे हैं?
अभी तो महँगाई बहुत हो गया, गैस देकर महँगा कर दिए।
हाँ। तो अच्छा, पिछले आठ सालों में जो मोदी ने काम किया है, कैसा काम लगा है आपको?
कम लगा है, गरीब को तो कुछ नहीं मिला है, कुछ नहीं मिला है, फ्री देकर गैस को रेट बढ़ा दिए।
कुछ नहीं मिला। कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra कितनी सफल होने वाली है? क्या वो अपनी छवि वापस ला पाएंगे?
ला पाएगा, ला पाएगा,
ला पाएंगे। अच्छा, तो किस जो अब कांग्रेस के अध्यक्ष पद के चुनाव चल रहे हैं, उसमें कहा जाता है कि परिवारवाद की डेफिनेशन दी जाती है और उदाहरण दिया जाता है कांग्रेस को, तो क्या लगता है इस बार परिवारवाद खत्म हो पाएगा?
हो सकता है, हो सकता है।
हाँ सर, आपसे जानना चाहूंगी, जो अब कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra कितनी सफल नजर आ रही है?
कुछ नहीं है, कुछ नहीं है <laughs> कुछ नहीं।
कुछ नहीं नजर आ रहा।
बीजेपी ने बहुत अच्छा किया है, बहुत अच्छा हो रहा है, बहुत।
हाँ। अच्छा, ये बताइए कि कांग्रेस एक तरफ बिखरती हुई नजर आ रही है और दूसरी ही तरफ Bharat Jodo Yatra के लिए निकले हुए हैं कांग्रेस वाले।
वो तो ख़त्म है, कुछ नहीं है वो नहीं नहीं।
कुछ नहीं है। अच्छा, एक तरफ जो कहा जा रहा है कि परिवारवाद की डेफिनेशन दी जा रही है, अब अध्यक्ष पद का चुनाव चल रहा है, उम्मीदवारों ने नामांकन भी कर दिया है, तो क्या लगता है कि अध्यक्ष का चेहरा बदलने से बागडोर जो है परिवार के हाथ से निकल जाएगी?
वो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो वो तो बेकार में कर रहे हैं जो कर रहे हैं, कुछ नहीं है।
हाँ,
<laughs> उससे क्या फ़र्क पड़ेगा, जो गांधीवाद उसमें से बाहर चले गए तो भी नहीं फ़र्क पड़ेगा कुछ नहीं।
तो भी फर्क नहीं पड़ेगा।
नहीं।
तो देखा आप सभी ने कि किस तरीके से दिल्ली की जनता ने अपनी राय रखी। ऐसे तमाम जानकारी, तमाम मुद्दों के साथ आप सभी के सामने मैं अंजलि राठौर, कैमरा पर्सन मिथिलेश के साथ बनी रहूंगी। देखते रहिए The News15. वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।